जयपुर जिला कलेक्ट्रेट में गुरुवार को बावन वर्षीय जयवंती की आंखें उस वक्त छलक गई जब कई सालों के इंतजार के बाद उन्हें भारतीय नागरिकता का प्रमाण पत्र मिला। जयवंती अकेली नहीं थी, ऐसे तेरह अन्य लोग भी थे जो प्रमाण पत्र पाकर भावुक हो गए और भारत मां की जय के नारे लगाने लगे। सभी ने एक दूसरे को मिठाई खिलाकर खुशी का इजहार किया। अतिरिक्त जिला कलेक्टर अबू सुफियान चौहान ने चौदह पाक विस्थापितों को नागरिकता प्रमाण पत्र सौंपे। नागरिकता प्रमाण पत्र मिलने के बाद सचानंद दास ने जिला प्रशासन का आभार जताते हुए कहा कि आज कई सालों का लंबा इंतजार खत्म हुआ और आज हम फक्र के साथ कह सकते हैं कि हम भारतीय हैं। अन्य लाभार्थियों ने कहा कि नागरिकता का प्रमाण नहीं होने के कारण सरकारी योजनाओं का लाभ मिलने में उन्हें काफी असुविधा होती थी। अतिरिक्त जिला कलेक्टर ने भारतीय नागरिकता हासिल करने वाले सभी पाक विस्थापितों को शुभकामनाएं दी। उन्होंने बताया कि अब तक कुल दो सौ चौरानवे पात्र आवेदकों को भारतीय नागरिकता प्रमाण पत्र जारी किया जा चुका है।
इस समय हम जिला कलेक्ट्रेट कार्यालय के दक्षिण संभाग में हैं, यानी एडीएम दक्षिण, जिन्होंने 14 पाकिस्तानियों को आज भारतीय नागरिकता दी है। और देखिए खुशी का माहौल है। 12 साल का संघर्ष, 12 साल से ये जयपुर में रह रहे थे और नागरिकता के लिए संघर्ष कर रहे थे, आज वो कामयाबी मिली है। सीधे तौर पर हम बात करेंगे एडीएम दक्षिण चौहान साहब से। कुछ रहा, कितने साल का संघर्ष आज इनका पूरा हुआ है?
बड़ी खुशी की बात है कि ये लोग कई सालों से संघर्ष कर रहे थे और 2017 में जब से नागरिकता हमने देनी शुरू की है, अब तक लगभग दो सौ चौरानवे लोगों को नागरिकता मिल चुकी है और अभी भी आप देख सकते हैं कि आज चौदह लोगों को नागरिकता दी है। इसमें अलग-अलग कैटेगरीज है। कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके माता-पिता का जन्म 1950 से पहले हुआ है, उनकी एक अलग कैटेगरी है। कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके माता-पिता को पहले नागरिकता मिल गई है, या तो उनके बच्चे 18 साल से कम के हैं या 18 साल से ज़्यादा के हैं। अलग-अलग धाराओं के तहत उनको नागरिकता दी जाती है। उसके अलावा कुछ लोग ऐसे भी हैं जो व्यक्तिगत रूप से नागरिकता के लिए अप्लाई करते हैं। उनकी रिक्वायरमेंट ये है कि उनको कम से कम 12 साल तक यहाँ उनका निवास विधिक तौर पर होना चाहिए। तो आज लगभग चारों पांचों कैटेगरीज में हमने नागरिकता दी है। आप देख सकते हैं चौदह लोग हैं जिनको नागरिकता मिली है। एक परिवार तो ऐसा भी है जिसमें दो बेटियां एक बेटा शामिल है, तो आप उनके चेहरे पे उनकी खुशी देख सकते हैं। मैं इनको बधाई देता हूं कि इनका संघर्ष पूरा हुआ और ये विधिक रूप से आज इस देश के नागरिक बन गए हैं।
देखिए, अबू सुफियान चौहान साहब ने बताया कि दो सौ चौरानवे लोगों को जब से नागरिकता का क्रम शुरू हुआ है वर्ष 2017 से अब तक दो सौ चौरानवे को भारतीय नागरिकता मिल चुकी है। हम सीधे तौर पे इनसे भी बात करेंगे। क्या शुभ नाम है आपका?
भारत राज सिंह।
भारत राज सिंह।
बारह साल कितने साल से रह रहे हैं आप यहाँ?
ग्यारह साल से 2013 में आए थे अभी नागरिकता मिली है।
जब आप 2013 में आए तब से लगा आपको कि हमको नागरिकता लेनी चाहिए या कहीं संपर्क किया, किनके संपर्क में रहे अब तक आप?
सर यहीं से ऑनलाइन अप्लाई किया निमित्तकम संस्था के सहयोग से तो हमें 2013 से रह रहे हैं अब नागरिकता मिली बहुत खुशी की बात है आज।
कब अप्लाई किया था आपने नागरिकता के लिए?
सर दो साल पहले 2021 में।
आपने भी अप्लाई किया?
जी हाँ, मैंने भी अप्लाई किया। हम इससे पहले राजस्थान के अलवर में थे और हम 2001 में इंडिया आए थे और काफ़ी संघर्ष करने के बाद अलवर में नागरिकता नहीं मिली और जयपुर के प्रशासन के द्वारा और निमित्तकम संस्थान का मैं सबसे बड़ा आभारी हूँ, जिनके सहयोग से यहाँ पर काफ़ी जो हिंदू परिवार है उनकी सहायता की जा रही है और नागरिकता में जो जो कमियाँ आ रही है, जो परेशानी आ रही है, उनके संदर्भ में बहुत बड़ी तरीके से जो भी उनकी व्यवस्था होती है वो निमित्तकम संस्थान कर रही है। बाईस सालों का हमारा संघर्ष है। बाईस साल के बाद मेरी और मेरी माता जी को हमको नागरिकता मिली है। बाईस साल हो गए हैं।
कंवल देवी।
कमल देवी जी, कितने साल का संघर्ष पूरा हुआ है आज?
चौदह साल।
चौदह साल में कहाँ कहाँ रहे राजस्थान में?
जयपुर में ही रहे।
अच्छा, और कब अप्लाई करा था नागरिकता के लिए?
दो साल पहले।
दो साल पहले। कितने लोग हैं आपके परिवार में?
पाँच लोग हैं बहन भाई।
पांचों आए?
हाँ पाँचों की हो गई नागरिकता। एक रह रहा है एक रह रहा है भैया बाकी की हो गई।
भैया को क्यों नहीं मिली?
उनका भी जारी चल रहा है प्रोसेस।
तो ये वो खुश चेहरे हैं जिनके चेहरों पर आप देख सकते हैं किस तरह की खुशी है। मिठाई खिलाकर एक दूसरे को खुशी का इजहार कराया। क्या शुभ नाम बेटा?
पारुल।
पारुल, कितने साल का संघर्ष पूरा हुआ आज?
हमें चौदह साल हो गए तो आज ऐसे लग रहा है चौदह साल का वनवास पूरा हुआ है हमारा भी। बहुत खुशी है यहाँ पे सरकार को भी बहुत थैंक यू.
और इन चौदह सालों में आपने यहाँ रह के पढ़ाई करी, क्या कुछ किया?
हाँ पढ़ाई पूरी स्कूल से कॉलेज सारी पढ़ाई यहाँ पे की है और सब चीज़ें हुई है हमारी यहीं पे ही हुई है सब कुछ।
चौदह साल पहले जब आप आए तो उस समय दाखिला लेने में, एडमिशन कराने में कोई परेशानी आई थी?
परेशानी नहीं थी मतलब घर के पास में स्कूल था छोटा तो उन्होंने हमें एडमिशन दे दिया तो उसके बाद फिर हो गया सब आराम से।
क्या शुभ नाम बेटा?
रोमिया।
रोमिया, आपका भी चौदह साल का संघर्ष पूरा हुआ है
हाँ जी, हम सब बहन, हम तीनों बहन भाई हैं। हम चौदह साल के बाद हमको ये प्रोसेस हमारा कंप्लीट हुआ है।
और बाकी मदर फादर को नागरिकता मिल चुकी है पहले?
हाँ, फादर को मिल चुकी है, मदर की तो डेथ हो गई थी तो उसमें नहीं हुआ था।
तो ये वो खुश चेहरे हैं जिन्हें आज भारतीय नागरिकता मिली है और खुशी का इजहार करने के लिए इन्होंने एडीएम साउथ अबू सुफियान चौहान जी को भी मिठाई खिलाई है। इनका साफ तौर पे कहना है चौदह साल का संघर्ष, जिस तरीके से रामलला विराजमान हुए हैं अयोध्या में, आज वैसी ही खुशी इनके चेहरे पर है। और देखने वाली बात यह है कि दो सौ चौरानवे लोगों को भारतीय नागरिकता जयपुर जिला दे चुका है, जयपुर जिला कलेक्ट्रेट दे चुका है और कितने ही लोग ऐसे हैं जिनका मनोनयन किया जा रहा है या जिनका प्रोसेस जारी है। करीब 300 लोग ऐसे और हैं जयपुर में जो इस कतार में है कि उन्हें भारतीय नागरिकता कब मिलेगी। कैमरामैन विनोद के साथ Vinod Singh Chauhan, first India news, Jaipur.